हुआ है हल दोस्तों आप से भी का हमारी यूट्यूब चैनल भारत ना के ब्लॉग पर स्रागत है अभी हम जा रहे हैं राजा राव पठार मिला हम वहाँ जाकर दिखलाएंगे कि यहां मेला कितना बड़ा होता है तो आप हमारे वीडियो पर बढ़े रहे हैं और साथ में चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलिए अभी फिलाल हम रास्ते प आएगा मिला तो पता नहीं हम आपको वहीं जाकर दिखलाएंगे मिला लेकिन वहाँ बहुत भीड़ हो जाता है और जाम लग जाता है अच्छा खासा कि अभी हम जा रहे हैं राजारा पठार बिला है है दोस्तो यहां से हो जाता है पठार चलू यह पहाड को काट कर बनाया गया रास्ता पहले साइड से था रास्ता अभी पहाड को काट कर बनाया गया और इधार से बर्शाद दिन में भू इसकलन होने का खतरर बना रहता है और बर्शाद दिन में पुरा इधार पहाड गिर जाता है तो आने जाने के लिए दिक्कत हो जाता है और ये साइट से रस्ता देख रहा है इधरी से बर्शाद दिन में गाड़ी चलता है अगर इधर करना जारा देखो भाई कजब करना जारा है अगर आप कभी इधर बसाथ दिन में आते हैं तो देख समझ कर चलिए चड़ा होने के कारण ट्रक भी यहां असानी से चग नहीं पाता और यहां ट्रक बहुत लोड है इस करन से अराम से चड़ाई कर रहा है आप ट्रक में देख सकते हैं पता नहीं क्या लोड है लेकिन यहां अराम से चड़ाई कर रहा है और इधर मंदीर है पठार का मंदीर पता नहीं क्या मंदीर है तो मैं तो कभी गय नहीं हूं और इधर सोजाता है पठार चलू हूँ और पुरा जाम लग चुक поряд ट्रक वालों को रोड़े जारा हूँ ताकि उधर जाम न लग पाये इसलेहें पहले से ट्रक वालों को रोड़े रख गया है और यहां सो जाता है अपना पठार मेला चलू देखिए सकते हैं कि इधर कितना भीड़ है अब हम राजाराप पठार मेला पहुंच गा है अब आप दिखाएंगे मेला में क्या क्या होता है गैस हम लोग जा रहे हैं मेला साइट और इधर पार्किंग है तो गाड़ी को इधर पार्क हुई कर दिये हैं और पैदल जा रहे हैं मेला साइट तो आप भीड़ देख सकते हैं कितना भीड़ है मेला तो अभी आगया और दिखाएंगे कि मेले में क्या क्यों होता है और कितना भीड़ है और ये हमारे बस तरक पूरा वैसाग पेना है भाई साब मेला देखो गाईज दोस्तों आप लोग को दिखाएंगे अपने नेक्चर ब्लाग पर तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर नमद पुलिए अगने रेस्ट ब्लाग देखने के लिए तो चलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लाग पर